Hello friends, welcome to my channel. आज हम कटोरी ब्लाउज़ की कटिंग करने वाले हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक मीटर कॉटन का फैब्रिक ले लिया है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको मेजरमेंट्स दिखा देती हूँ। ब्लाउज़ की चेस्ट है 36 इंच, वेस्ट है 32 इंच, लेंथ है 14 inch, sleeve 4.5 inch, sleeve bottom 12 inch, front neck 6 inch, back neck 9.5 inch and shoulder है 11.5 इंच। इस मेजरमेंट से हम ब्लाउज़ की कटिंग करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, यहाँ पर मैंने कपड़े को फोल्ड करके ले लिया है। ये देखिए, आप देख सकते हैं फोल्डेड साइड मेरे साइड में है, ओपन साइड दूसरी साइड में है। यहाँ से हम मेजरमेंट करके फोल्डिंग करेंगे। हम यहाँ पर चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे और उसमें मार्जिन मिलाकर हम इसकी डबल फोल्डिंग कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर हम ब्लाउज़ की लेंथ नापेंगे तो हमारी ब्लाउज़ की लेंथ है 14 इंच, तो हम उसमें एक इंच मार्जिन ले लेंगे। तो यहाँ पर हम 15 इंच पर एक मार्किंग कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर हमने मार्किंग कर ली है। अब हम आर्म होल लेंगे। आर्म होल है हमारा सिक्स इंच, तो हम सिक्स इंच के ऊपर एक पॉइंट लगा देंगे। इसके बाद हम शोल्डर लेंगे। शोल्डर है हमारे 11.5 इंच, तो हम उसका हाफ करेंगे यानी पौने छः इंच। हम आर्म होल के पॉइंट से भी पौने छः के ऊपर एक मार्किंग कर देंगे। अब हम इस तरीके से एक बॉक्स बना लेते हैं। अभी आप देख सकते हैं आर्म होल की लाइन से ही हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। तो चेस्ट का फोर्थ पार्ट है नाइन, उसमें हम हाफ इंच लेंगे यानी साढ़े नौ के ऊपर हम एक मार्किंग करेंगे और डेढ़ इंच हमने मार्जिन लिया है। अब हम नीचे की साइड में मार्किंग करेंगे। हमारी वेस्ट है थर्टी टू इंच, इसका फोर्थ पार्ट करेंगे एट इंच प्लस एक इंच हम टक्स के लिए ले लेंगे यानी नाइन इंच के ऊपर हम एक मार्किंग करेंगे और डेढ़ इंच हम मार्जिन ले लेंगे। अब हम इन सारे पॉइंट्स को इस तरीके से जॉइंट कर लेंगे। अब हम इस कॉर्नर से सवा इंच के ऊपर एक मार्किंग कर देंगे और यहाँ से हम बैक आर्म होल का शेप दे देंगे। अब हम यहाँ पर इसका सेंटर निकालेंगे। ये हम बैक के लिए टक्स पॉइंट निकाल लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर हमने बैक के लिए टक्स पॉइंट ले लिया है। ऊपर के साइड में हम गले की चौड़ाई के लिए मार्किंग करेंगे, तो यहाँ पर हम ढाई इंच के ऊपर एक मार्किंग कर देंगे। अब हम यहाँ से बैक नेक की लेंथ नापेंगे तो हमारा बैक नेक है 9.5 इंच, तो हम उसमें हाफ इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे यानी 10 इंच के ऊपर हम मार्किंग कर लेंगे। यहाँ पर भी हम गले की चौड़ाई के लिए निशान लगाएंगे। यहाँ पर आप पौने तीन या तीन इंच जितना भी आपको गला ब्रॉड रखना है उस हिसाब से आप मार्किंग कर सकते हैं। अब हम इन सारे पॉइंट्स को जोड़ देंगे।
इस कॉर्नर से हम हाफ इंच के ऊपर एक मार्किंग कर देंगे और इस तरीके से बैक नेक का शेप हम दे देंगे। अब हम आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं आपको टक्स लगाने के लिए बता रही हूँ। जब भी आप टक्स लगाएंगे आपको हर बात ये ध्यान रखनी है कि हमारा जो पीछे का गला होता है उसके नीचे ही हमारा टक्स आना चाहिए। तो हम यहाँ पर चार इंच के ऊपर एक मार्किंग करेंगे और इस तरीके से एक लाइन खींच लेंगे। अब हम इस लाइन के दोनों साइड में हाफ हाफ इंच मार्किंग कर देंगे और इस तरीके से स्केल से सारे पॉइंट्स को जोड़ देंगे। ये हमारा बैक नेक का टक्स तैयार हो गया है। ये हमारी बैक पार्ट की मार्किंग हो गई है। अब हम इसे इस तरीके से कटिंग कर लेंगे। ये देखिए हमने बैक पार्ट की कटिंग कर दी है। तो चलिए अब हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करते हैं। ये तो ये देखिए बचे हुए कपड़े में हम यहाँ पर एक इंच के ऊपर एक निशान लगा देंगे। फ्रंट पार्ट में हमें बेल्ट निकालना होता है, इसलिए यहाँ पर हमने एक इंच एक्स्ट्रा ले लिया है। ये देखिए इस तरीके से हम इसे स्केल से मार्किंग कर लेंगे। अभी आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने बैक पार्ट इसी लाइन से रख दिया है। अब हम एज it is इसे ड्रॉ कर लेंगे। अब हम बैक पार्ट को हटा देंगे। ये देखिए ऊपर के साइड में हम नेक विथ ले लेंगे। यहाँ पर हम ढाई इंच के ऊपर एक मार्किंग करेंगे। नीचे हम फ्रंट नेक का मार्किंग करेंगे। तो फ्रंट नेक है हमारा सिक्स इंच, उसमें हम हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे, यानी साढ़े सिक्स इंच के ऊपर हम एक मार्किंग करेंगे और इस तरीके से हम एक बॉक्स बना देंगे। अब हम इसी लाइन से चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे। तो हमारा चेस्ट का फोर्थ पार्ट है nine inch plus half inch, यानी साढ़े नौ के ऊपर हम मार्किंग कर देंगे। अब हम यहाँ से आर्म होल की मार्किंग करेंगे सिक्स इंच। अब हम इसी लाइन से शोल्डर का हाफ लेंगे, यानी पौने छः इंच। अब हम इस लाइन को इस लाइन से जोड़ देंगे। अब हम ऊपर के साइड में भी शोल्डर को जोड़ देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमने एक बॉक्स बना लिया है। अब हम इस कॉर्नर से 0.75 इंच के ऊपर एक मार्किंग करेंगे और इस तरीके से फ्रंट आर्म होल का मार्किंग कर लेंगे। ये देखिए अब हम नीचे के साइड में भी मार्किंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमें नाइन इंच लेना है, जिस तरीके से हमने बैक में लिया था, और इस तरीके से हम यहाँ पर भी लाइन खींच लेंगे। अब हम यहाँ से बेल्ट की मार्किंग करेंगे। ये देखिए बॉटम लाइन से हमें साढ़े तीन इंच के ऊपर एक मार्किंग कर देनी है और इसके बाद हमें आगे की साइड में तीन इंच के ऊपर एक मार्किंग कर देनी है। इस तरीके से हमारा ये बेल्ट तीन इंच में रेडी हो जाएगा। अब हम एक स्केल से इसे जॉइंट कर देंगे। आप देख सकते हैं हमारा पॉइंट ऊपर है, तो इस तरीके से हम इसे एक गोलाई में शेप दे देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमारा बेल्ट की मार्किंग हो गई है। अब हम नेक के लिए, फ्रंट नेक के लिए भी यहाँ से शेप दे देते हैं। चलिए अब हम कटोरे के लिए मार्किंग कर लेंगे। यहाँ से हमें जहाँ से फिटिंग लाइन है वहाँ से हमें कपड़े को नाप लेना है। तो ये है हमारा साढ़े नौ इंच। तो हमें साढ़े नौ के तीन इक्वल पार्ट करने हैं। तो हम यहाँ पर 3.1 के ऊपर एक एक मार्किंग करेंगे और इस तरीके से कपड़े को तीन भागों में डिवाइड कर लेंगे। अब ये जो हमारे दो पार्ट हैं, इन भागों का हम कटोरे के लिए इस्तेमाल करेंगे और ये जो हम एक पार्ट है उसे हम छोड़ देंगे। इन दो भागों का हम कटोरे के लिए इस्तेमाल करेंगे। आगे के गले के कॉर्नर से हम ऊपर के साइड में एक इंच पर मार्किंग करेंगे। आप किसी भी साइज़ का ब्लाउज़ सिल लें, आपको एक इंच पर ही मार्किंग करनी है। इस लाइन से हम ऊपर की तरफ तीन या चार इंच पर एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब हम आर्म होल के कॉर्नर से दो इंच पर मार्किंग करेंगे। ये हम 36 साइज़ का ब्लाउज़ सिल रहे हैं, इसलिए हमें यहाँ पर दो इंच पे मार्किंग करनी है। अगर आपको यहाँ पर छोटे साइज़ का ब्लाउज़ सिलना है तो आप पौने दो के ऊपर मार्किंग कीजिएगा, और अगर आप इससे भी बड़े साइज़ का ब्लाउज़ सिल रहे हैं तो आपको सवा दो या ढाई इंच पर मार्किंग करनी होगी। तो ये देखिए इस तरीके से हमने मार्किंग कर ली है। अब हम इन सारे पॉइंट्स को जोड़ देंगे और इस तरीके से हम कटोरी का शेप दे देंगे। ये आप देख सकते हैं हमने कटोरी का शेप दे दिया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। ये देखिए हमने यहाँ पर फ्रंट आर्म होल का शेप दिया है। इसी लाइन से हमें आर्म होल की कटिंग कर लेनी है। ये देखिए हमने इसकी कटिंग कर ली है। अब हम इस बेल्ट को भी इससे अलग कर लेंगे। इसी के साथ हम कटोरी को भी इससे अलग कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमने सारे पार्ट्स को अलग कर लिया है। ये जो हमारी कटोरी है हम इसे इसमें जॉइंट नहीं कर सकते क्योंकि इसमें हमने मार्जिन बिल्कुल भी नहीं लिया है। अगर हम इस कटोरी को जॉइंट करेंगे तो हमारी कटोरी बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं आएगी। ये देखिए इस तरीके से डबल कपड़े के ऊपर हम कटोरी के पार्ट को रख देंगे और इसके दोनों साइड में हम एक एक इंच के ऊपर एक एक मार्किंग कर लेंगे। ये देखिए दोनों साइड में हमें एक एक इंच पर मार्किंग कर लेनी है और इस तरीके से हम इसे जॉइंट कर लेंगे। अब ये जो हमारा सेंटर पॉइंट है, इस सेंटर पॉइंट से हमें डेढ़ इंच के ऊपर मार्किंग करनी है। हर साइज़ के ब्लाउज़ की कटोरी के लिए हमें यही मेजरमेंट लेना है। ये देखिए इस तरीके से हम गले की शेप को ड्रॉ कर लेंगे और ऊपर के साइड में हम हाफ इंच बढ़ा देंगे। इस तरीके से हम नीचे के पॉइंट्स को जोड़ देंगे और ये जो सारे हमारे पॉइंट्स हैं इन्हें हम जोड़ लेंगे।
ये देखिए, इस वाले पॉइंट से भी हम ऊपर की तरफ जॉइंट कर लेंगे। ये हमारा टक्स पॉइंट है। एक बार मैं आपको फिर से बता देती हूँ। डबल कपड़े के ऊपर हम कटोरी के पार्ट को रख देंगे। दोनों साइड में हमें एक एक इंच बढ़ाना है और सेंटर में हमें डेढ़ इंच पर एक मार्किंग कर लेनी है। गले को हम एज इट इज़ ड्रॉ कर लेंगे और ऊपर के साइड में हमें आधा इंच बढ़ाना है और नीचे वाले पॉइंट से जोड़ देना। अब हम इस वाले पार्ट को हटा देंगे और इस वाले पॉइंट से हम टक्स पॉइंट लगा लेंगे। ये आप तीन इंच, पौने तीन या ढाई इंच अपने पसंद से इसे लगा सकते हैं। यहाँ से एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए, हमने कटोरी को बढ़ा लिया है। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए, हमने कटोरी की कटिंग कर ली है। अब मैं आपको टक्स के मेजरमेंट बता देती हूँ। इस लाइन, इस कॉर्नर की लाइन से हमें दोनों तरफ सवा इंच या डेढ़ इंच के ऊपर एक एक मार्किंग कर लेनी है। अब हम इन सारे पॉइंट्स को जोड़ देंगे। ये देखिए, हमने इसे जोड़ लिया है। अब हम क्या करेंगे, इस बीच वाली लाइन से हम इसे फोल्ड कर लेंगे और ये जो हमारी मार्किंग की लाइन है यहाँ पर हम कैंची से कट्स लगा लेंगे। इस ऐसा करने से जब भी आप कटोरी में टक्स लगाएंगे तो आपको फिर से मेजरमेंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
अब हम स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। ये देखिए, ये डबल फोल्डेड कपड़ा है, इसे हम फोल्ड करके फोर फोल्डेड कर लेंगे। ये देखिए, हमने इसे फोर फोल्डेड कर लिया है। फोल्डेड साइड आपको अपनी तरफ रखनी है। सबसे पहले हम स्लीव्स की लेंथ लेंगे। तो हमारी स्लीव्स की लेंथ है 4.5 इंच। हम उसमें हाफ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे सिलाई के लिए। तो हम पहला पॉइंट लगाएंगे 5 इंच के ऊपर और एक इंच हम यहाँ पर एक्स्ट्रा ले लेंगे फोल्डिंग के लिए, क्योंकि ये कॉटन का ब्लाउज़ पीस है तो इसलिए हमें यहाँ पर नीचे की पट्टी फोल्ड करने के लिए एक इंच एक्स्ट्रा चाहिए होगा। अगर आप अस्तर वाले ब्लाउज़ के लिए स्लीव्स कट कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर सिर्फ हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना होगा। अब हम यहाँ से ढाई इंच के ऊपर एक पॉइंट लगा देंगे आर्म होल के शेप के लिए। इसी पॉइंट से हम चेस्ट का fourth part plus half inch लेंगे, यानी साढ़े नौ के ऊपर हमें यहाँ पर मार्किंग करनी है, प्लस हमें डेढ़ इंच मार्जिन लेना है। पर यहाँ पर कपड़ा कम है तो ये तो साढ़े नौ इंच बराबर आ रहा है, पर मार्जिन के लिए आपको यहाँ पर जॉइंट लगाना होगा। तो ये देखिए, इस तरीके से हम तीनों लाइंस खींच लेंगे। ये जो हमारी आर्म होल की लाइन है, इस लाइन का हमें सेंटर निकालना है। तो साढ़े नौ का हाफ पार्ट होता है पौने पाँच इंच, तो पौने पाँच के ऊपर हम एक मार्किंग कर देंगे। इसके सामने भी हम पौने पाँच के ऊपर एक मार्किंग कर देंगे और इसे सीधे जॉइंट कर लेंगे। अब ये जो हमारी लाइन है इसके हमें थ्री इक्वल पार्ट करने हैं। तो ये देखिए, हमने इसके थ्री इक्वल पार्ट कर लिए हैं। ये जो पहला वाला पॉइंट है उससे हम बैक आर्म होल का शेप ड्रॉ करेंगे और नीचे वाले पॉइंट से हम फ्रंट आर्म होल का शेप ड्रॉ करेंगे।
ये देखिए, इस तरीके से हमने बैक का आर्म होल ड्रॉ कर लिया है और फ्रंट वाला भी आर्म होल ड्रॉ कर लिया है। यहाँ पर आपको मार्जिन के लिए जॉइंट लगाना होगा। तो ये देखिए, इस तरीके से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। यहाँ पर ये बंद साइड है, इसे भी हम खोल लेते हैं। सबसे पहले हम बैक आर्म होल के शेप को कट कर लेते हैं। स्लीव्स के सेंटर पर हम कट का निशान लगा देंगे। इसके बाद हम स्लीव्स को इस तरीके से ओपन कर लेंगे और ये जो फ्रंट आर्म होल का शेप है, इसे भी हम कट कर लेंगे। ये देखिए, हमने स्लीव्स की भी कटिंग कर ली है। हमारी ब्लाउज़ की कटिंग पूरी हो चुकी है। मैंने कोशिश की है कि मैं आपको आसानी से समझा सकूँ।
इसकी स्टिचिंग मैं आपको अगले वीडियो में दिखाऊंगी।
अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि ऐसी ही हेल्पफुल वीडियोस की notification आपको मिलती रहे। Thank you.